Hello students, welcome to online classes of Shri Mahavir International School Kishangarh Renwal. बच्चों, आज हम अपनी hindi पाठ्य पुस्तक में तीसरा अध्याय पढ़ने जा रहे हैं और उस अध्याय का नाम है छोटा जादूगर। बच्चों, जो ये हमारा अध्याय है इसके लेखक हैं जयशंकर प्रसाद। वो हमें इस पाठ के माध्यम से यह बताना चाहते हैं कि किस प्रकार लोगों की आवश्यकताएं, लोगों की ज़रूरतें, लोगों की आवश्यकताएं उन्हें उम्र से पहले ही समझदार बना देती है। इस पाठ में उन्होंने एक छोटे लड़के का वर्णन किया है, उसमें उसे छोटा जादूगर कहा गया है। जादूगर उसे इसलिए कहा गया है क्योंकि वह अपने हाथ के करतब से, हाथ की सफाई से कुछ पैसे कमाता है। और इस कहानी में उस बालक के माता के प्रति प्रेम, व्यवहार की कुशलता और परिश्रम से जीवन बिताने का वर्णन भी किया गया है। किस प्रकार एक बालक का माता के प्रति प्रेम होता है और किस प्रकार परिश्रम से वह आत्मनिर्भर बनता है और किस प्रकार का उसका व्यवहार है, इसका वर्णन इस पाठ में किया गया है। इसको पढ़ने से पहले जो हमारे लेखक हैं उनका परिचय पढ़ते हैं हम। जयशंकर प्रसाद का जन्म 30 जनवरी सन अठारह सौ नवासी को वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ। जयशंकर प्रसाद का जन्म 30 जनवरी अठारह सौ नवासी को वाराणसी जो उत्तर प्रदेश में स्थित है वहाँ पर हुआ। hindi के सुप्रसिद्ध नाटककार, उपन्यासकार एवं कथाकार, नाटककार नाटक को लिखने रचने वाले, उपन्यासकार उपन्यास की रचना करने वाले और कथाकार कहानियों की रचना करने वाले। जयशंकर प्रसाद का hindi, संस्कृत, फारसी और उर्दू सभी भाषाओं पर पूर्ण अधिकार था। वो hindi भाषा को भी जानते थे, संस्कृत में भी लिखते थे, फारसी में भी लिखते थे और उर्दू भाषा में भी वो लिखते थे। अर्थात सभी भाषाओं का की जानकारी उनको थी। ध्रुव स्वामिनी, अजात शत्रु और चंद्रगुप्त इनके प्रमुख नाटक हैं। इनके जो प्रमुख नाटक हैं उनका नाम है ध्रुव स्वामिनी, अजात शत्रु और चंद्रगुप्त। कंकाल, तितली आदि इनके प्रसिद्ध उपन्यास हैं। आंसू, लहर, कामायनी, झरना आदि इनकी सुप्रसिद्ध काव्य कृतियाँ हैं। प्रसिद्ध इनकी काव्य कृतियाँ हैं आंसू, लहर, कामायनी, झरना, कंकाल, तितली, ध्रुव स्वामिनी, अजात शत्रु और चंद्रगुप्त। अपने छोटे से जीवन में इन्होंने अपनी रचनाओं से hindi साहित्य के कोश को निरंतर समृद्ध किया है। इनका जितना भी जीवन हुआ उस जीवन में उन्होंने जो hindi साहित्य की जो रचनाएं हैं, hindi साहित्य का जो कोश है उसमें इन्होंने वृद्धि की, अर्थात इन्होंने रचनाएं रची। चौदह जनवरी सन उन्नीस सौ सैंतीस को वाराणसी में ही इनका निधन हो गया। अल्पायु में इनकी मृत्यु हो गई।
ठीक है, इनके बारे में हमने पढ़ा। जो हमारे रचनाकार हैं, हमारे रचनाकार का नाम है जयशंकर प्रसाद और इनका जन्म तीस जनवरी सन अठारह सौ नवासी को वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ। ये नाटककार, उपन्यासकार, कथाकार के नाम से जाने जाते हैं। सभी भाषाओं की इनको जानकारी थी और चौदह जनवरी सन उन्नीस सौ सैंतीस को वाराणसी में इनका निधन हो गया। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे कुछ प्रश्न दिए हुए हैं जिन पे हमें विचार विमर्श करना है। पहला प्रश्न है हमारा, क्या आपने कभी जादू का खेल देखा है? क्या जादूगर सचमुच कोई चमत्कार करता है या फिर वह केवल हमारी आंखों का धोखा होता है? तर्क देकर बताइए। हाँ, जादू का खेल हमने सभी ने देखा है, सबने देखा है जादू का खेल। क्या जादूगर सचमुच कोई चमत्कार करता है? हमें जब जो ही हम जो खेल देखते हैं उस खेल में हमें दिखाई देता है कि जादूगर चमत्कार करता है, लेकिन वह चमत्कार नहीं होता है। वह जो भी कार्य करता है वह हमारी आँखों से छुपाकर कार्य करता है और <clears throat> वह उसकी हाथ की सफाई होती है। कितनी चालाकी से वह कार्य करता है। कोई भी जादू उसमें नहीं होता है, कोई भी चमत्कार उसमें नहीं होता है, केवल हाथ की सफाई ही उसका कार्य होता है। चालाकी से और हाथ की सफाई का वह कार्य होता है जो हमें चमत्कार दिखाई देता है। आत्मनिर्भर होना क्यों आवश्यक है? आप किन चीज़ों को लेकर आत्मनिर्भर हैं? आत्मनिर्भर का अर्थ होता है अपना कार्य स्वयं करना, किसी दूसरे पे निर्भर न होना। कोई भी व्यक्ति अपना कार्य अगर स्वयं करता है, किसी दूसरे की सहायता उसे अपने कार्य में नहीं लेनी पड़ती, तो वह व्यक्ति आत्मनिर्भर कहलाता है। आप किन चीज़ों को लेकर आत्मनिर्भर हैं? पहले तो आत्मनिर्भर होना क्यों आवश्यक है? क्यों आवश्यक आत्मनिर्भर होना? क्योंकि अगर हमें सम्मान चाहिए तो हमें आत्मनिर्भर होना ही पड़ेगा। आत्मनिर्भर होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि जब हम आत्मनिर्भर हो जाएंगे तो हमें किसी की भी सहायता लेनी नहीं पड़ेगी और हमें अपना कार्य स्वयं करने की आदत डालनी चाहिए। अपना कार्य हमें स्वयं ही करना चाहिए। तो आप कौन कौन सा कार्य स्वयं करते हो, किस किस कार्य में आपको किसी की सहायता लेनी नहीं पड़ती, तो वो आपको लिखना है। पाठ के तीसरा प्रश्न है हमारा, पाठ के शीर्षक में चित्रों की सहायता से उनकी कथा वस्तु के विषय में क्या पता चलता है, पूर्व अनुमान लगाइए।
जो हमारा पाठ है, जो हम पढ़ने जा रहे हैं, उस पाठ का शीर्षक है छोटा जादूगर। ठीक है, इस पाठ के शीर्षक को देख कर और इस पाठ में जो भी चित्र दिए हुए हैं उन चित्रों को देख कर अगर हम पूर्व में अनुमान लगाएं कि इस पाठ में क्या दिया हुआ हो सकता है, तो क्या हो सकता है। मैंने आपको प्रारंभ में ही बताया था कि छोटा जादूगर इस पाठ में एक छोटे बच्चे का वर्णन है। वह बच्चा किस प्रकार अपनी परिस्थितियों के कारण समय से पहले ही समझदार हो गया। उसका बचपन था, उस बचपन को उसने नहीं जिया, उस बचपन में भी उसने आजीविका के बारे में सोचा, समय से पहले ही वह समझदार हो गया। और उसकी जो माता है वो भी चित्र की सहायता से हम देख सकते हैं कि बीमार है। माता के प्रति उसका प्रेम और ये जो व्यवहार की कुशलता है, किस प्रकार वह लोगों के साथ में व्यवहार बनाकर उसे जादू दिखाता है, करतब दिखाता है, जिससे कि लोगों को पसंद आता है, आदि का वर्णन इसमें किया गया है। तो हम अनुमान लगा सकते हैं कि एक छोटे बालक का वर्णन इस पाठ में किया गया है। ठीक है, ये हमारे कुछ <clears throat> प्रश्न दिए हुए थे, उन प्रश्नों पर हमने विचार किया। अब हम आगे बढ़ते हैं। जीवन मूल्य, इस पाठ का हमारे जीवन में क्या महत्व है, इस पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है, ये इसमें बताया गया है कि ज़रूरत पड़ने पर मनुष्य स्वयं को परिस्थितियों के अनुसार ढालने की अद्भुत क्षमता रखता है। हर हर मनुष्य में यह क्षमता होती है कि जब हमें ज़रूरत पड़े तो हम स्वयं को परिस्थितियों के अनुसार ढाल सकें। अगर हमारे जीवन में अभाव है तो उनके अनुसार हम जिएं, उनमें रहकर जिएं, और हमारे जीवन हमारी ज़िंदगी में सुख संपन्नता है तो हम उनके अनुसार जिएं। तो जैसी भी परिस्थिति आए उसके अनुसार हम ढल जाएं। ये हमारे अंदर एक अद्भुत अनोखी क्षमता होती है। यदि छोटे बच्चों पर भी जिम्मेदारी आ पड़े तो वे भी अपना दायित्व समझकर अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने लग जाते हैं। अगर कोई छोटा बच्चा है, उस पर भी छोटी सी उम्र में, उसके बचपन में ही कोई जिम्मेदारी आ जाए तो वह उसे अपना कर्तव्य दायित्व मानकर उसे पूरा करता है। कठिनाइयों में हार न मानकर उनका सामना करना ही बेहतर होता है। हमारे जीवन में परेशानियाँ, कठिनाइयाँ आती है पर उनका हमें सामना करना चाहिए, क्योंकि सामना करने से हमें सफलता मिलती है। जीवन में कुछ ऐसे मौलिक गुण होते हैं जिनके बल पर हम दूसरों के सम्मान और आदर का पात्र बनते हैं। एक मौलिक गुण की हमने पहले चर्चा की थी, आत्मनिर्भर। अगर हम आत्मनिर्भर हैं, अपना कार्य स्वयं कर रहे हैं, किसी की सहायता हमें लेनी नहीं पड़ रही, तो हम समाज में आदर का पात्र बन जाएंगे। हमारी व्यवहार कुशलता, हम किसी से सम्मान से बात कर रहे हैं, विनम्रता से बात कर रहे हैं तो भी हम समाज में आदर का पात्र बन जाएंगे। हमें अपने उन गुणों को हर स्थिति में बनाए रखना चाहिए, चाहे कैसी भी परिस्थिति आए, हमारे अंदर जो गुण हैं, जिन गुणों से हमें समाज में सम्मान मिलता है, उन गुणों को हमें बनाए रखना चाहिए। इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है। अब आगे बढ़ते हैं अपना पाठ। इसको पढ़ें इससे पहले इस इसी जो ये पाठ है उसको हम छोटे रूप में जान लेते हैं, जिससे कि हम जो आगे पाठ पढ़े तो उसमें हमें आसानी रहे, समझने में आसानी रहे, उसको हम आसानी से समझ सकें। इसमें देखो बच्चों, इसमें क्या होता है कि एक छोटा बच्चा होता है, एक बच्चा होता है जिसके पिता देश की खातिर जेल में बंद रहते हैं। देश की खातिर, देश के किसी कारणवश से वो जेल में बंद हो जाते हैं और माँ से, और माँ बीमारी से गुजर रही होती है, माँ बीमारी होती है। ऐसे में एक बालक अपना पेट भरने के लिए कुछ जादू दिखाने का काम सोचता है और कुछ आय अर्जित कर वह कुछ पैसा कमाकर वह अपनी माँ के लिए कंबल खरीदना चाहता है, क्योंकि उसकी माँ बहुत बीमार थी। उसकी मुलाकात लेखक से होती है। लेखक का ना, नाम है जयशंकर प्रसाद। उसकी मुलाकात लेखक से होती है जो शराब, जो शरबत पी रहे होते हैं। एक मैदान होता है, वहाँ पर मेला लगा हुआ होता है। उस मेले में लेखक की मुलाकात उस लड़के से होती है और लेखक वहाँ पर शरबत पी रहे होते हैं। उसका भी मन होता है पीने का, पर पैसे नहीं होने के कारण वह पीछे आ जाता है। बालक का खेल देखकर लेखक उसे शरबत पिलाते हैं और खेल दिखाने का कारण पूछते हैं। और बालक का, बालक वहाँ पर खेल दिखाता है और ये बालक का खेल देखकर लेखक उसे शरबत पिलाते हैं और इतनी छोटी सी उम्र में उसने खेल दिखाना आरंभ क्यों किया उसका कारण भी उससे पूछते हैं। वह कारण भी बोलता है। तब से लेखक को बालक से मिलने की इच्छा भी होती है। वह कारण बताता है कि मेरी माँ बीमार है, पिताजी देश की खातिर जेल में बंद हैं, तो लेखक को उससे और ज़्यादा मिलने की इच्छा हो जाती है। एक दिन छोटे जादूगर के घर से मिलकर लेखक को उस बालक के माँ की वास्तविक स्थिति का पता चला। एक दिन वो जो ही छोटे जादूगर से मिलकर निकले तो उसकी माँ की वास्तविक स्थिति, जो वो बीमार थी, उसकी स्थिति का उनको पता चला। फिर एक दिन बालक सहमे हुई अवस्था में खेल दिखाता उन्हें वापस मिल गया। एक बार फिर से उनकी मुलाकात हो गई। लेखक फिर मिलता है बालक से और उससे उसके उदास होने का कारण पूछता है। उस दिन वो बालक बहुत उदास था तो उदास होने का कारण पूछता है। वह बोलता है कि माँ ने आज जल्दी आने को बोला था क्योंकि माँ क्योंकि माँ इस माँ बहुत ज़्यादा बीमार है और इस जाने की, इस दुनिया से जाने की अनुभूति उनको हो चुकी है, इसलिए माँ ने आज मुझे जल्दी बुलाया है। इस बात पर लेखक बालक से नाराज़ होकर भी उसे उसके घर पर अपने साथ ले जाते हैं। नाराज़ क्यों होते हैं? कि आज उनकी माँ बीमार है और उनकी जाने का टाइम है, फिर भी वह आज खेल दिखाने के लिए आया है। उनको फिर अपनी गाड़ी में बिठाकर उनको साथ में ले जाते हैं। और वहाँ जाने के बाद में उस बालक को पता चलता है कि उसकी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही है और वह बालक फूट फूट कर रोने लग जाता है। इसी एक छोटे बालक की जो कहानी है उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। इस कहानी से हमें एक यह शिक्षा मिल जाती है कि हमें परिस्थितियाँ चाहे कैसी भी हों, परिस्थितियाँ लोगों को समय से पहले ही बुद्धिमान बना देती है। उन्हीं परिस्थितियों के कारण, उसके घर की परिस्थितियों के कारण बालक एक छोटी सी उम्र में ही आत्मनिर्भर हो गया, अपना कार्य खुद करने लग गया, अपना आजीविका कमाने लग गया। और उसकी माँ बीमार थी, उसका अंतिम समय था, फिर भी उसे वहाँ पर पैसे कमाने के लिए आना पड़ा। ये थी हमारी कहानी और अब हम आगे पढ़ते हैं। कार्निवल के मैदान में बिजली जगमगा रही थी, चारों ओर हँसी और विनोद का कलनाद गूंज रहा था। उस छोटे फुहारे के पास एक लड़का चुपचाप शरबत पीने वालों को देख रहा था। एक मैदान था, कार्निवल का में जो मैदान था, उस मैदान में चारों तरफ हँसी खुशी प्रसन्नता का वातावरण था। मधुर ध्वनियाँ वहाँ पर गूंज रही थी। कलनाद का अर्थ होता है मधुर ध्वनि। मधुर ध्वनि, हँसी खुशी प्रसन्नता की मधुर ध्वनि वहाँ पर गूंज रही थी उस छोटे से फुहारे के पास। और वहाँ पर अनेक फुहारे झरने लगे हुए थे। उसके पास में एक जो बालक था वह चुपचाप शरबत पीने वालों को देख रहा था। उसके गले में फटे पुराने जो कुर्ते थे, उसकी मोटी सी सूत की रस्सी पड़ी थी और जेब में ताश के कुछ पत्ते थे। क्योंकि वह गरीब था तो जो भी शरबत पी रहे थे उनको देख रहा था, क्योंकि वह उसके पास पैसे नहीं थे और वह पी नहीं सकता था। उसके मुंह पर गंभीरता के साथ धैर्य की रेखा भी थी। उसके मुंह पर गंभीरता थी लेकिन साथ में धैर्य की रेखा भी दिखाई दे रही थी।
गंभीर था, लेकिन लग रहा था कि इसके अंदर धैर्य की क्षमता भी है। उसकी ओर न जाने क्यों मैं आकर्षित हुआ। उसके अभाव में जो लेखक हैं वह वर्णन कर रहे हैं कि कार्निवल के मैदान में चारों तरफ हँसी खुशी का माहौल था, फुहारे थे, लोग प्रसन्न थे। तभी एक मैंने एक बालक को देखा। वह बालक चुपचाप शरबत पीने वालों को देख रहा था। उसके गले में एक सूत की मोटी सी रस्सी थी और पास में ताश का बंडल था, जेब में ताशें थी। उसके मुंह पर गंभीरता थी और गंभीरता के साथ में धैर्य भी मुझे दिखाई दे रहा था। मैं उसकी ओर पता नहीं क्यों आकर्षित हुआ। उसके अभाव में मैं भी कुछ संपूर्णता थी, उसके अभाव में भी कुछ संपूर्णता थी। ऐसा लग रहा था उसके पास में अभाव है, लेकिन उस अभाव में भी उसकी संपूर्णता दिखाई उसे दे रही थी। मैंने पूछा, क्‍यों जी, तुमने इसमें क्या देखा? मैंने सब देखा। यहाँ चूड़ी फेंकते हैं, खिलौनों पर निशाना लगाते हैं, तीर से नंबर छेदते हैं। मुझे तो खिलौनों पर निशाना लगाना अच्छा लगा। मैंने पूछा, लेखक ने पूछा कि क्यों तुम्हें इसमें क्या क्या अच्छा लगा? तो वो बालक ने बोला कि इसमें मुझे जो चूड़ी फेंकने वाले हैं वो भी अच्छे लगे, किस खिलौनों पर निशाना लगाने वाले वो भी अच्छे लगे, तीर से नंबर जो छेदने वाले हैं वो भी मुझे अच्छे लगे, पर मुझे उनमें से जो खिलौनों पर जो निशाना लगाता है वो मुझे सबसे अच्छा लगा। जादूगर तो बिल्कुल निकम्मा है, उससे अच्छा ताश का खेल तो मैं दिखा सकता हूँ, उसने बड़े जोश से कहा। उसकी वाणी में कहीं रुकावट न थी। जो बालक था उस बालक ने कहा कि जो जादूगर है वह तो निकम्मा है, किसी भी काम का नहीं है। इससे अच्छा जादू तो मैं दिखा सकता हूँ, इससे अच्छा करतब तो मैं दिखा सकता हूँ अपनी ताश से। उसने बड़े जोश से कहा। उसकी वाणी में कहीं भी रुकावट नहीं थी, उन्हें सीधे उसने सीधे स्वर में बोला। मैंने पूछा, मैंने किसने? लेखक ने। लेखक ने पूछा, क्यों पर्दे में क्या है, वहाँ तुम गए थे? और पर्दे में क्या है अंदर, क्या तुमने जाकर वहाँ पर देखा है? नहीं, मैं नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ पर टिकट लगता है। और वह क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि वहाँ पर टिकट लगता है। और टिकट अगर टिकट के कारण अगर वह जाता तो उसके लिए उसको पैसे चाहिए थे, तो उसके पास वो नहीं थे। मैंने कहा तो चलो मैं वहाँ तुम्हें ले चलूँ। तो फिर लेखक ने कहा कि चलो मैं तुम्हें वहाँ पर ले चलता हूँ। मैंने मन ही मन कहा, भाई आज के तुम ही मेरे मित्र रहे। लेखक मन ही मन सोच रहा है कि आज मेरा मित्र ये बच्चा ही है, ये बालक ही है।
उसने कहा, वहाँ जाकर क्या कीजिएगा, चलिए निशाना लगाया जाए। उस बालक ने लेखक से कहा कि वहाँ जाकर क्या करेंगे, चलो हम तो निशाना लगाते हैं। मैंने उससे सहमत होकर कहा, तो चलो पहले शरबत पी लिया जाए। उसने हाँ के बहाने सिर हिलाया। फिर लेखक ने उससे कहा कि चलो निशाना लगाने के लिए हम जाएंगे, उससे पहले हम थोड़ा शरबत पी लेते हैं। उसने हाँ के बहाने सिर हिलाया। उसने हामी भरी कि हाँ। मनुष्यों की भीड़ के मनुष्यों की भीड़ से जाड़े की संध्या में भी वहाँ गर्म हो रही थी। जाड़े का अर्थ होता है सर्दियाँ। सर्दियों की शाम थी और सर्दियों की शाम के कारण, सर्दियों की शाम थी तो सर्दियों की शाम ठंडी होती है, लेकिन लोगों की भीड़ के कारण वहाँ पर एक गर्माहट थी, गर्म हो रही थी वो शाम। हम दोनों शरबत पीकर निशाना लगाने चले। लेखक ने और बालक ने दोनों ने शरबत पिया और दोनों शरबत पीकर निशाना लगाने के लिए चल दिए। राह में ही मैंने उससे पूछा, तुम्हारे घर पर, तुम्हारे घर में और कौन कौन है? जो ही रास्ते में वो जा रहे थे तो लेखक ने उससे पूछा बालक से कि तुम्हारे घर में और कौन कौन है? माँ और बाबूजी। तो फिर बालक ने उत्तर दिया कि माँ और बाबूजी दो हैं। उन्होंने तुम्हें यहाँ आने के लिए मना नहीं किया? लेखक ने बोला कि तुम यहाँ आए हो अकेले, क्या उन्होंने तुम्हें यहाँ आने के लिए मना नहीं किया? लड़का बोला, बाबूजी जेल में हैं। लड़के ने उत्तर दिया कि बाबूजी जेल में हैं। लेखक ने पूछा कि क्यों? देश के लिए, वह गर्व से बोला। बालक बोला कि बाबूजी देश के लिए जेल में है। और तुम्हारी माँ? फिर से लेखक उसको पूछता है कि तुम्हारी माँ कहाँ है? तो बालक बोलता है कि वह बीमार है और तुम तमाशा देख रहे हो। और लेखक ने उसे कहा, माँ तुम्हारी बीमार है, पिता तुम्हारे जेल में बंद है और तुम तमाशा देखने आए हो। उसके मुंह पर तिरस्कार की हंसी फूटी पड़ी। उसने कहा, तमाशा देखने नहीं, दिखाने निकला हूँ। तिरस्कार की हंसी फूट पड़ी और तिरस्कार पूर्वक हंसने लगा कि नहीं, मैं तमाशा देखने नहीं, मैं तमाशा दिखाने के लिए आया हूँ। कुछ पैसे ले जाऊँगा तो माँ के पत्ते, माँ को पत्ते दूंगा। पत्ते का अर्थ होता है दवा। पत्ते का अर्थ क्या होता है? दवा। उसके मुंह पर तिरस्कार की हंसी फूट पड़ी। तिरस्कार पूर्वक वह हंसने लगा। उसने कहा कि मैं तमाशा देखने नहीं, दिखाने आया हूँ। इससे कुछ पैसे अगर मैं ले जाऊँगा तमाशे से, तमाशा दिखाकर, तो मैं अपनी माँ की जो दवा है उसका बंदोबस्त करूँगा, प्रबंध करूँगा। मुझे शरबत न पिलाकर यदि आपने मेरा खेल देखकर मुझे पैसे दे दिए होते तो मुझे तसल्ली हो जाती।
मुझे अगर आपने शरबत न पिलाया होता तो और शरबत न पिलाकर मेरा खेल देखकर अगर आपने पैसे दिए होते तो वो पैसे मेरे काम में आते। किस काम आते? माँ को दवा दिलाने में और खाने पीने में काम आते। मैं आश्चर्य से उस तेरह चौदह वर्ष के लड़के को देखने लगा। हाँ, मैं सच कहता हूँ बाबूजी, माँ बीमार है इसलिए मैं नहीं गया। फिर उसने, फिर उसे लेखक जब उसने ऐसी बातें की तो उससे आश्चर्यपूर्वक देखने लगा। तो बालक ने कहा कि हाँ बाबूजी, मैं सही बोल रहा हूँ, मेरी माँ बीमार है इसलिए मैं नहीं गया। तो लेखक ने पूछा कि कहाँ? जेल में। जब कुछ लोग खेल तमाशा देखते ही हैं तो क्यों न मैं दिखाकर माँ की दवा करूँ और अपना पेट भी भरूँ। मैं अपने पिताजी के साथ जेल नहीं गया। क्यों? क्योंकि जब कुछ लोग खेल तमाशा देखते हैं तो ये खेल तमाशा, ये करतब उनको दिखाकर मैं कुछ पैसों का बंदोबस्त करूँ और अपनी माँ की दवा और अपने पेट को भी भरूँ, माँ की दवा का इंतज़ाम करूँ और जो अपना पेट है उसको भी भर सकूँ। मैंने दीर्घ निश्वास लिया, चारों ओर बिजली के लट्टू नाच रहे थे, मन व्यग्र हो उठा। मैंने उससे कहा, अच्छा चलो निशाना लगाया जाए। मैंने दीर्घ निश्वास लिया। जो लेखक था उन्होंने लंबा श्वास लिया, लंबा श्वास लेकर दीर्घ निश्वास, लंबा सांस छोड़ा और लंबा सांस छोड़कर चारों ओर बिजली के लट्टू नाच रहे थे और उनका जो मन था वो व्यग्र हो रहा था, अधीर हो रहा था। उन्होंने उनसे पूछा कि चलो निशाना लगाया जाए। लेखक थोड़ा रुके, उन्होंने देखा कि चारों तरफ लट्टू नाच रहे थे, माहौल अच्छा था, वह व्यग्र हो गए, अधीर हो गए और उन्होंने कहा कि चलो निशाना लगाया जाए। ठीक है बच्चों, आज हमने अपना इतना पाठ पढ़ा, बाकी जो अपना पाठ है उसे हमें कल पढ़ेंगे। ठीक है।